बाबा अभी ये सोच ही रहे होते हैं कि दलदल के पास एक घना पेड रहता है, पेड पर एक मैप लटका रहता है, बाबा की नजर उस मैप पर जाती है, वो पेड के पास जाके उस मैप को लेकर आते हैं और उस मैप को खोल के जमीन पर बिछा देते हैं रॉट सोनू मोनू और केविन भी उस मैप को देखने लगते हैं केविन कहता है अले ये तो कोई मैप है ये तो मुझे भी पता है कि ये मैप है पर ये कहा का मैप है ये कैसे पता लगेगा फिर बाबा देखते हैं कि उस मैप में वो दलदल का फोटो रहता है जहां वो लोग रहते हैं तब बाबा को समझ आ जाता है कि ये मैप इसी जंगल का है बाबा सबसे कहते हैं ये मैप इसी जंगल का है और इस मैप की हेल्प से हम छूचू चार्ल्स को खतम कर पाएंगे बस हमें इस मैप को समझना होगा और चूचू चार्ल्स को कैद करने का रास्ता ढूनना होगा बाबा को उस मैप में वो गुफा भी दिखती है जहां चूचू चार्ल्स का अड़ा है और उसकी कुछ ही दूरी पर उन्हें एक बेस्मेंट का भी फोटो दिखाई देता है बाबा कहते हैं हो ना हो इस बेस्मेंट में ही चूचू चार्ल्स को कैद करने का रास्त चुपा हुआ है बाबा सबसे कहते हैं आओ सब लोग ट्रेन में बैठो और जैसे जैसे मैं बोलता हूँ करते जाओ सभी लोग ट्रेन में बैठ जाते हैं और बाबा उस मैप की मदद से उस बेस्मेंट की तरफ जाने लगते हैं थोड़ी देर बाद वो जगा भी आ जाती है जहां मैप के हिसाब से वो बेस्मेंट रहता है बाबा सबसे कहते हैं ट्रेन से सब लोग नीच आओ सोनू मोनू को तो यही डर रहता है कि कहीं छूचू चाल्ज फिर से ना आ जाए जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं उनके कदम रखते ही कुछ अजीब सी आवाज आती है ऐसा लगता है कि जैसे इस जमीन के नीचे कुछ है बाबा को तब समझ आ जाता है कि पक्का यही वो बेस्मेंट है जब पत्ती साफ करके सब उठते हैं तो बाबा को वहाँ एक कुंडी दिखाई देती है वो कुंडी को जब बाबा उठाते हैं तो उन्हें बेस्मेंट का रस्ता मिल जाता है तुम दोनों बाहर ट्रेन में ही रहो अगर तुम्हें कोई भी खत्रा नजर आए तो मुझे कॉल कर देना मैं रॉड और केविन नीचे जाते हैं मुझे पूरा यकीन है कि छूचू चार्ल्स को कैद करने का तरीका जरूर इस बेस्मेंट में कहीं छुपा है सोनू मोनू कापते हुए कहते हैं हम और यहां अकेले लुके नहीं नहीं वो थूठू चार्श अगर हमें अकेले देख लेगी तो वो हमारी चट्नी बना देगी डरो मत कुछ नहीं होगा बस तुम लोग जाके ट्रेन में बैट जाओ मैं ट्रेन के उपर एक ऐसी शील्ड लगा दूँगा कि वो तुम्हारे पास भी नहीं आपाएगी सोनू मोनू ट्रेन में बैट जाते हैं और बाबा मंत्र पढ़के ट्रेन को शील्ड से कवर कर देते हैं फिर बाबा रॉड और केविन नीचे बेस्मेंट में जाने लगते हैं बाबा रॉड और केविन से कहते हैं कि समहल के रहना तुम सब चूचू चार्स ने जरूर यहां कुछ सिक्यॉरिटी रखी होगी वहां बहुत जादा अंधेरा था बाबा अपने टॉड जलाते हैं और आगे बढ़ने लगते हैं कुछी देर अंदर चलने के बाद रोश्नी आने लगती है और बाबा देखते हैं कि एक बड़ी सी किताब वहां रखी हुई है बाबा कहते हैं जरूर इस किताब में चूचू चार्ल्स को कैद करने का तरीका लिखा होगा बाबा जैसे ही वो किताब लेने आगे बढ़ते हैं वो लोग देखते हैं कि सामने से एक बहुत ही खतरनाक मॉन्स्टर आ रहा है कैविन डर के मारे कापने लगता है जैसे ही वो बाबा की तरफ बढ़ता है बाबा अपने एक्स्ट्रीम मोड में आ जाते हैं इधर बाबा ने मॉन्स्टर को मार मार के खतम कर दिया रॉड और कैविन भाग के किताब के पास जाते हैं रॉड को वो पेज मिल जाता है और वो लोग बेस्मेंट से बाहर निकलने के लिए भागते हैं तो वो देखते हैं कि चूचू चार्ल्स बेस्मेंट में जाक रही होती है वो बहुत जादा गुस्से में थी और उसने सोनू और मोनू को भी किटनाब कर लिया था बाबा अभी नीचे ही रहते हैं कि चूचू चार्ल्स उने लेकर भाग जाती है बाबा और रॉड दूपर आते हैं और फटात से ट्रेन में बैट कर चूचू चार्ल्स का पीछा करने लगते हैं जल्दी उस पेज में पढ़ो कि क्या लिखा है रॉड बताता है कि चूचू चार्ल्स को कैद करने का एक ही तरीका है उसे उसी की गुफा में कैद किया जा सकता है और उस पेज में एक मंत्र लिखा है जिस मंत्र को पढ़ते ही एक पत्थर से वो गुफा बंध हो जाएगी और चूचू चार्ल्स हमेशा के लिए कैद हो जाएगी बाबा कहते हैं कि सोनू मोनू तो चूचू चार्ल्स की कैद में हैं पहले हमें उन्हें उसकी कैद से छुडाना होगा तब जाके हम चूचू चार्ल्स को कैद कर पाएंगे तब तक चूचू चार्ल्स की गुफा आ जाती है और बाबा भी उस गुफा में चले जाते है बाबा और रॉट ट्रेन से नीचे उतरते हैं और बाबा और चूचू चार्ल्स के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है इधर रोट सोनू और मोनू को ट्रेन में ले जाके बैठा देता है और गुफा से बाहर निकल जाता है फिर बाबा बाहर की तरफ भागने लगते हैं और साथ में उसे उस गुफा में कैद करने का मंतर भी पड़ रहे होते हैं बाबा गुफा से बाहर निकलते हैं और धर गुफा के बाहर एक बड़ा सा पत्थर गिरता है और गुफा का दर्वाजा हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाता है और फाइनली उनका मिशन कम्प्लीट हो गए